नमस्कार मैं सुतंद्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल सौट हैं टीम पर तो दोस्तो आज की इस वीडियो में दैनिक जागरल के संपातकी से 431 सब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं इसे हम लोग दो अलग-अलगी स्पीड में लेंगे पहली बार में 70 की स्पीड में दूसरी और आखरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 80 की स्पीड में लेने वाले हैं तो सत्तर की स्पीड में आपका डिक्टेशन इस्टार्ट होगा पाच सेकेंड के बाद तब तक के लिए आप रेडी रहें इस्टार्ट आखिरकार चीन यह मानने को विवस हुआ की गलवान घाटी की जड़प में उसके भी सैनिक मारे गए थें लेकिन फिलहाल उसने मारे गए सैनिकों की संख्या कम करके ही बताई है चीन पूरा सच बयान नहीं कर रहा है इस संदेह का एक कारण तो यह है कि अन्य सुरोतों से मारे गए चीनी सैनिकों की संख्या 45 से लेकर 70 तक बताई जा चुकी है और दूसरा यह कि इस खूनी जड़प के बाद चीनी सेना को अपने हता हत सैनिकों को ले जाने के लिए कई वाहनों का इंतिजाम करना पड़ा था यदि चीनी नित्रित्व अपनी जनता के प्रतितनिक भी इमांदार होता तो अपने सैनिकों के बारे में सूचना देने में नौ महीने नहीं लगाता साफ है कि सरमिंदगी से बचने के लिए चीन ने सच का सामना करने से इनकार किया चुकि यह उसकी पुरानी आदत है इसलिए उसकी बातों पर एक सीमा से अधिक भरोसा नहीं किया जा सकता लेकिन उसकी सविकारोकती के बाद भारत में उन लोगों को अवस्य सरमिंदा होना चाहिए जो यह मानने को तैयार नहीं थें कि गलवान में चीनी सैनिकों को कोई नुकसान हुआ ये ऐसे अंधविरोधी थें जो भारत से ज्यादा चीन के गाओं पर भरोसा कर रहे थें वास्तव में इसी अंधविरोध के कारण ऐसे लोग यह सविकार करने में भी आनाकानी कर रहे हैं कि पैंगोंग जील से पीछे हटना चीन की सिकस्त का परिचायक है इसके पहले चीन इस तरह पीछे हटने के लिए कभी नहीं तैयार हुआ इस बार वह मजबूर हुआ तो भारतिय सेना के मजबूत इरादे और भारतिय नित्रित्व की दिर्धता के कारण जो इसकी सराहना करने में सर्म संकोच कर रहे हैं वे एक तरह से भारतिय सेना के सोर्य की अंदेखी ही कर रहे हैं चीन ने गलवान की जड़प में अपने सैनिकों के मारे जाने की बात एक ऐसे समय सविकार की जब पैंगों इलाके में सैन वापसी का काम पूरा हो गया है और दोनों देशों के सैन अफसरों के बीच सीमा विबाद को लेकर अगले दोर की बातचीत होनी है भारत का लक्ष केवल यह सुनिश्चित करना नहीं होना चाहिए कि चीनी सेना अपनी हद में रहे बलकि यह भी होना चाहिए कि चीन सीमा विबाद हल करने के लिए आगे आए यह एक तथ्य है कि वह जान बूज कर सीमा विबाद को हल करने से बच रहा है इसका कारण यही है कि सीमा रेखा का अतिकरमण किया जा सके चीन को उसकी हद में रखने के लिए यह आवस्यक है कि उसकी कमजोर नसों को दबाने में संकोच ना किया जाए सीमा पर यथा इस्थिती की सूरत बनने के बाद भी चीन पर भरोसा नहीं किया जाना चाहिए दोस्तों इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीर में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा 5 सेकेंड के बाद तब तक के लिए आप रेडी रहें स्टार्ट आखिरकार चीन यह मानने को विवस हुआ कि गलवान घाटी की जड़प में उसके भी सैनिक मारे गए थे लेकिन फिलहाल उसने मारे गए सैनिकों की संख्या कम करके ही बताई है चीन पूरा सच बयान नहीं कर रहा है इस संदेह का एक कारण तो यह है कि अन्य सुरोतों से मारे गए चीनी सैनिकों की संख्या 45 से लेकर 70 तक बताई जा चुकी है और दूसरा यह कि इस खूनी जड़प के बाद चीनी सेना को अपने हताहत सैनिकों को ले जाने के लिए कई वाहनों का इंतिजाम करना पड़ा था यदि चीनी नेत्रित्व अपनी जनता के प्रतितनिक भी इमांदार होता तो अपने सैनिकों के बारे में सूचना देने में नौ महीने नहीं लगाता साफ है कि सरमिंदगी से बचने के लिए चीन ने सच का सामना करने से इनकार किया चुकि यह उसकी पुरानी आदत है इसलिए उसकी बातों पर एक सीमा से अधिक भरोसा नहीं किया जा सकता लेकिन उसकी सविकारोकती के बाद भारत में उन लोगों को अवस्य सरमिंदा होना चाहिए जो यह मानने को तैयार नहीं थें कि गलवान में चीनी सैनिकों को कोई नुकसान हुआ ये ऐसे अंदविरोधी थें जो भारत से ज्यादा चीन के दावों पर भरोसा कर रहे थें वास्तो में इसी अंदविरोध के कारण ऐसे लोग यह सविकार करने में भी आनाकानी कर रहे हैं कि पैंगों जील से पीछे हटना चीन की सिकस्त का परिचायक है इसके पहले चीन इस तरह पीछे हटने के लिए कभी नहीं तैयार हुआ इस बार वह मजबूर हुआ तो भारतिय सेना के मजबूत इरादे और भारती नेत्रित्व की द्रिड़ता के कारण जो इसकी सराहना करने में सर्म संकोच कर रहे हैं वे एक तरह से भारतिय सेना के सौर्य की अंदेखी ही कर रहे हैं कीन ने गलवान की जड़प में अपने सैनिकों के मारे जाने की बात एक ऐसे समय सविकार की जब पैंगों इलाके में सैन वापसी का काम पूरा हो गया है और दोनों देशों के सैन अपसरों के बीच सीमा विवाद को लेकर अगले दोर की बातचीत होनी है भारत का लक्ष केवल यह सुनिश्चित करना नहीं होना चाहिए कि चीनी सेना अपनी हद में रहे बलकि यह भी होना चाहिए कि चीन सीमा विवाद हल करने के लिए आगे आए यह एक तथ है कि वह जान बूझ कर सीमा विवाद को हल करने से बच रहा है इसका कारण यही है कि सीमा रेखा का अतिकरमर किया जा सके चीन को उसकी हद में रखने के लिए यह आवस्यक है कि उसकी कमजोर नसों को दबाने में संकोच ना किया जाए सीमा पर यथा इस्थिती की सूरत बनने के बाद भी चीन पर भरोसा नहीं किया जाना चाहिए इस्टाव तो दोस्तों इस तरह से आज का वीडियो हम लोग का कम्प्लीट हुगा मेरा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा तो किर्प्या इस वीडियो को लाइक सेर जरूर कर दिया करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जश्ट बगल में आपको बेल आइकन मिलेगा उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लिटेस्ट वीडियो जापको समय समय पर मिलते रहें और आप घर बैठे संकेत लिपी को सीख सकें धन्यवाद